अपने शरीर को मसाज देने के लिए या अपने शरीर को हाइड्रेट करने के लिए तो यह जो हाइड्रेशन या मसाज का जो स्टेप है यह हमारा पूरा हो जाता है हमारे सियोना के बॉडी लोशन के साथ में और जैसे कि आप यहाँ पर सकते हैं कि यह आपको बीप तेल पंकिन सीट यानि कद्दू के बीच का तेल आपको मिलता है साथ ही आपको मिलता है विटमिन बी फाइव शिया बटर एंड ओलिव ओईल यानि जैटून का तेल जी हां अब आप खुद सोच सकते कि इतने प्यारे इतने पॉष्टिक भरे इंग्रीडियंट का अगर इसम केर और खास तोर से यह आपका विंटर सीजन में सबसे ज्यादा बिखने वाला प्रॉड़क्ट होना चाहिए और यह प्रॉड़क्ट आपका बहुत ज्यादा बिजनस बढ़ा सकता है अब जब हम बात करते इनके इंग्रीडियंस की नारियल तेल ना कि सिर्फ ओनली आपक इसमें anti-inflammatory properties भी होती हैं anti-inflammatory property का मतलब पहले मैं आपको बता दू anti-inflammatory का मतलब होता है कि हमारे चेहरे पे या शरीर पे जब तवचा पे बहुत ज्यादा खिचाव हमें महसूस होता है तो एक प्रकार की जलन या फिर rashes हमारे शरीर में होते हैं dryness की कारण तो जो rashes या फिर dryness जो होती है ना उसको हम कहते हैं anti-inflammatory problem होना so inflame का मतलब एक प्रकार की जलन English में यह जो word है ना inflame या flame इसको कहते हैं आग या जलन लगना तो यह जो anti-inflammatory होता है मतलब नहीं inflammatory properties आपको यहां से बिलकुल रद्ध हो जाती है जब आप इस body lotion का इस्तमाल करते हैं ग्याट तो आपके शरीर को यह बहुत ही काम करदेता है ठंडक पहुंचाते हैं सुथ करते हैं ठंडक intense आपके शरीर पर जो भी जलन या जो भी rashes के कारण जो जलन हो रहरा है उसको यह शांद कर देता है और आपके शरील को बहुत जादा सॉफ्ट बहुत जादा सपल बनाने में मदद करता है जब हम कद्दू के बीच की बात करते हैं या फिर पंकिन सीट की जब हम बात करते हैं तो यह मदद करती है आपकी त्वचा में नई त्वचा का विकास होने में यह मदद करती है मैं आपको बता दू, बहुत बारी मैंने ये बहुत सारे सेशन्स में बताया कि हर पंद्रा दिन में या बीज दिन में हमारी नई तवचा तयार होकर के बाहर आने की कोशिश करती है, सो कद्दू के बीच का तेल क्या करता है, उस तवचा को वो बहुत हेल्दी और बहुत अच्छी कहते ना प्रकार से बन करके बाहर निकल के आए, उसमें ये बहुत अच्छे से खास रूप में मदद करता है, विटामिन बी फाइब हमारी तवचा की कोशिकाओं को सुधारने में मदद करता है, हमारी जो सेल्स हैं, उनको अच्छा बरकरार करने में, हेल्दी बनाने में मदद करता है, जितना जो आप हमारा जो शरीर, आप अपना जो शरीर देख रहे हैं, ये कोशिकाओं से बना होता है जैसे एक बिल्डिंग को खड़ा करने के लिए हमें इटों की जरुवत पड़ती है ना ठीक वैसे ही हमारे शरीर को बढ़ाने में सेल्स की मदद होती है कोशिकाओं की मदद होती है तो ये जितनी जादा कोशिकाओं हमारे शरीर में अच्छी मात्रा में बरकर बार्ख करने में इसी के साथ साथ जब हम शिया बटर की बात करते यह एक मात्र ऐसा इंग्रीडियेंट है जो बहुत गहराई से हमारे शरीर की तवचा को बहुत जादा नरिश करता है सॉफ्ट बनाने में मदद करता है नमी देने में मदद करता है और जब हम ऑलिव यानि जैतून के तेल की बात करते हैं तो इसमें आपको मिलता है प्रोटेक्शन यानि वाकई में वापस से यह आपके शरीर को एक कहते हैं न सुरक्षा की रेखा बनाने में मदद करता है या फिर कोई भी नुकसान अगर आपको शरीर से सूरज की क जो सूरज के कारण आते हैं हमारे शरीर में उन फ्री रेडिकल से यह लड़ता है और हमारी त्वचा को स्वस्त और सुरक्षित बताने में मदद करता है आज की हमारी यह जो ट्रेनिंग थी पॉसनल केर की यह समाप्त होती है आप सभी लोगों को बहुत अच्छा लगा हो में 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 पॉसर को जो गया हमारी झाल सब आ ACE बती हिए धताने में पॉसर फ्रह चानटिन सवमारी है आप的是 और है उन लड़ता है क्योंकर की में विए बहा है हमारी आप आप श jóराह आदे सोवाली बहा हैएल गला ह मुच्चा झारोब